नमस्कार फ्रेंड, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक और जॉब के बारे में जानकारी देंगे, जो कि फ्रेंड राष्ट्रीय स्वास्थ्य विभाग की तरफ से ये रिक्वायरमेंट जारी किया गया है। नर्स पोस्टों के लिए रिक्वायरमेंट है, बहुत ही अच्छी रिक्वायरमेंट है, सारे कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। चलिए डिटेल्स जानकारी लेते हैं, इसमें सैलरी कितने मिलने वाला है, एज क्राइटेरिया क्या है, आवेदन कैसे करेंगे, फुल डिटेल्स जानकारी के लिए वीडियो पर बने रहें। फ्रेंड ये रिक्वायरमेंट का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। अगर आपको ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वहाँ पर कोई भी नया नोटिफिकेशन आता है तो सबसे पहले हम अपडेट कर देते हैं। चलिए डिटेल्स जानकारी लेते हैं। स्वास्थ्य विभाग झारखंड सरकार की तरफ से ये रिक्वायरमेंट जारी किया गया है। असैनिक शल्य चिकित्सक सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी देवघर की तरफ से, यानी देवघर जिला के लिए ये रिक्वायरमेंट है। विज्ञापन संख्या एक एन एच एम दो हज़ार बाईस नेशनल हेल्थ मिशन दो हज़ार बाईस के अंतर्गत ये रिक्वायरमेंट है, जो कि अनुबंध के आधार पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन है। बिल्कुल कॉन्ट्रेक्चुअल आधार पर, कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर रिक्वायरमेंट पूरे होने जा रही है। फ्रेंड इसके लिए अगर आप लोग आवेदन करना चाहते हो तो यहाँ पर डेट देख सकते हो, पाँच चार दो हज़ार बाईस, पाँच अप्रैल दो हज़ार बाईस तक शाम के पाँच बजे तक आप लोग अपना आवेदन कर सकते हो। आवेदन के लिए डिटेल्स जानकारी अगर आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से देखना चाहते हो तो W W dot Deoghar dot N I C dot in के ऑफिशियल वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर जाकर के खुद से भी देख सकते हो या टेलीग्राम ग्रुप में इस वेबसाइट का लिंक डाल चुके हैं तो वहाँ से भी आप लोग क्लिक करके देख सकते हो। चलिए डिटेल्स जानकारी लेते हैं नर्स से रिलेटेड। फ्रेंड यहाँ पर विभिन्न प्रोग्राम में विभिन्न टाइप का नर्स से रिलेटेड जानकारी है। हम सारे पोस्टों के लिए बारी बारी से आपको हम जानकारी दे देते हैं। सबसे पहले फ्रेंड नर्स से रिलेटेड जानकारी है तो दो नंबर सीरियल नंबर पर देख सकते हो, स्टाफ नर्स के लिए वैकेंसीज है। टोटल दो पोस्टों के लिए आवेदन कर सकते हो। इसके लिए अगर आप लोग ten plus two pass out होना चाहिए, थ्री ईयर का जी एन एम का कोर्स पास आउट होना चाहिए तो आप लोग इसके लिए आवेदन कर सकते हो। साथ ही आपका रजिस्ट्रेशन झारखंड नर्सिंग काउंसिल में रहना चाहिए। सैलरी की बात करोगे तो सोलह हज़ार पाँच सौ चौंसठ रुपया प्रति मंथ आपको सैलरी मिलने वाला है। फ्रेंड इसके बाद अगर बात करोगे तो स्टाफ नर्स के लिए और भी रिक्वायरमेंट है, जैसे देखोगे एम टी एस प्रोग्राम के अंतर्गत, एम टी एस प्रोग्राम के अंतर्गत भी नर्स की रिक्वायरमेंट है, जो कि हम आपको दिखा देते हैं। इसमें नर्स का पोस्ट देख सकते हो, पोस्ट कोड दस है, सीरियल नंबर दस पर स्टाफ नर्स टोटल एक पोस्टों के लिए आवेदन कर सकते हैं। पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी मिलने वाला है। जी एन एम पास आउट होना चाहिए, साथ ही आपका रजिस्ट्रेशन झारखंड नर्सिंग काउंसिल में रहना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड और भी यहाँ पर देख सकते हो, एन यू एच एम के तहत नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन के तहत भी स्टाफ नर्स की रिक्वायरमेंट होने जा रही है, जिसमें दस पोस्टों के लिए आप लोग आवेदन कर सकते हैं। Ten plus two pass out होना चाहिए, जी एन एम का डिग्री होना चाहिए और पंद्रह हज़ार पंद्रह रुपया पर मंथ आपको सैलरी यहाँ से मिलने वाला है। इसके आधार पर फ्रेंड एक और देख सकते हो, स्टाफ नर्स के लिए S N C U department में स्टाफ नर्स के लिए रिक्वायरमेंट है, जो कि टोटल नौ पोस्टों के लिए आवेदन कर सकते हो। सेम चीज़ है, जी एन एम पास आउट होना चाहिए, इंटरमीडिएट की डिग्री होना चाहिए। साथ ही फ्रेंड सोलह हज़ार उनतीस रुपया पर मंथ आप लोग को यहाँ से सैलरी रहेगा और यहाँ भी आपका जो रजिस्ट्रेशन है झारखंड नर्सिंग काउंसिल में होना चाहिए। एक और डिपार्टमेंट है एन बी एस यू, इसके लिए भी स्टाफ नर्स की रिक्वायरमेंट है, चार पोस्टों के लिए आवेदन कर सकते हो। इसमें भी सैलरी सेम है और एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी G N M pass out रहना चाहिए। ये चीज़ हो गया। फ्रेंड यहाँ पर एक और देख सकते हो, नर्स की भी नर्स पोस्टों के लिए ही है, जी एन एम जो कि जीएनएम डिस्ट्रिक्ट एनसीडी क्लिनिक के लिए रिक्वायरमेंट होने जा रही है। टोटल दो पोस्टों के लिए आवेदन कर सकते हो। इसमें भी जीएनएम पास आउट हो, जीएनएम का ट्रेनिंग कर चुके हो तो आप लोग आवेदन कर सकते हो। लेकिन इसमें दो ईयर का मिनिमम एक्सपीरियंस मांगा गया है और सैलरी भी इसमें अठारह हज़ार नौ सौ रुपया पर मंथ आपको मिलेंगे। इसके अलावा फ्रेंड चलोगे तो और भी आपको रिक्वायरमेंट यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो ये रिक्वायरमेंट था नर्स से रिलेटेड। फ्रेंड अब इसके लिए क्या क्या प्रोसेस है वो चीज़ देख लेते हैं। चयन के लिए उम्र सीमा देख लीजिए। उम्र सीमा की बात करोगे तो मिनिमम 21 वर्ष उम्र सीमा रखा गया है। इसमें मैक्सिमम जनरल कैटेगरी के लिए 35 वर्ष है, ओबीसी के लिए सैंतीस वर्ष है, फीमेल अनरिजर्व के लिए अड़तीस वर्ष है, एससी एसटी के लिए चालीस वर्ष है और पीएच कैंडिडेट के लिए यहाँ पर देख सकते हो अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग मैक्सिमम एज रखा गया है। तो जो कैंडिडेट मिनिमम इक्कीस वर्ष कंप्लीट कर चुके हो और इस एज के बीच में वो बिल्कुल रूप से अपना आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड चयन की जो शर्त तो देखोगे चयन की शर्त में बहुत सारे पॉइंट है, लेकिन हम आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देते हैं। ये संविदा एक वर्ष के लिए अनुमान होंगे। यहाँ पर देख लीजिए फिलहाल एक वर्ष के लिए है। आवश्यकता अनुसार इसे एक एक साल में एनुअल परफॉर्मेंस अप्रिशिएबल के आधार पर एक दिन की ड्यूटी के एक दिन की टूट के साथ संविदा अवधि बढ़ाई जा सकती है। यानी कि फ्रेंड बता दूं कि अगर कार्य आपका अच्छा रहा, संतोषजनक रहा तो अगले साल के लिए इसी रिक्वायरमेंट को रिन्यूअल कर देंगे। ये चीज़ हो गया। इसके बाद फ्रेंड बता दूँ कि संविदा के आधार पर अनुबंधित व्यक्तियों की आवश्यकता नहीं रहने पर अथवा कार्य संतोषप्रद नहीं होने की स्थिति में उन्हें एक माह की नोटिस अथवा एक माह के मानदेय देकर अनुबंध समाप्त किया जा सकता है। इसीलिए आप लोग अगर जॉब होते हैं तो अच्छी तरह से वर्क करिएगा, नहीं तो अगर कार्य संतोषप्रद नहीं रहा तो आप लोग को एक महीने के पेमेंट देकर का हटाया भी जा सकता है। लेकिन ऐसा नहीं होता है, जनरली जो जॉब कर लेते हैं उनका रिन्यूअल हो ही जाता है। इसके बाद फ्रेंड अगर आप लोग देखोगे तो इसके लिए कुछ एग्जामिनेशन फ़ी भी देना पड़ता है। एग्जामिनेशन फ़ी सबसे पहले हम आपको दिखा देते हैं। जनरल कैटेगरी के लिए चार सौ रुपया है, B C one B C two category के लिए चार सौ रुपया है और S C S T category के लिए दो सौ रुपया आप लोगों को देना पड़ेगा। ये आ, जो एग्जामिनेशन फ़ी है, एप्लीकेशन फ़ी है, वो डिमांड ड्राफ्ट बना करके यानी कि डीडी बना करके आप लोग को देना होगा। डीडी जो बनाना है जिला ग्रामीण स्वास्थ्य समिति देवघर के नाम से आप लोग को डीडी बनाना है। ये चीज़ हो गया। आवेदन आप लोगों को पोस्ट ऑफिस के माध्यम से करना है। पोस्ट ऑफिस के माध्यम से क्या करेंगे, ये एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लीजिएगा और इस एप्लीकेशन फॉर्म को अच्छी तरह से आप लोग को भर लेना है। जैसे भरने के लिए हम प्रोसेस दिखा देते हैं। यहाँ पर पद का नाम लिखेंगे, यानी कि स्टाफ नर्स का पद का कोड लिख दीजिएगा, अपना नाम लिखिएगा, पिता का नाम, जन्म तिथि, अस्थायी पता, पत्राचार का पता, उसका शैक्षणिक योग्यता यानी कि टेंथ का पास आउट किए, ट्वेल्थ भरिएगा, जीएनएम का कोर्स भरिएगा, एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस भरिएगा, सारा डिटेल्स इसमें भर दीजिएगा। इसके बाद फ्रेंड आप लोग डीडी जो बनाइएगा, डीडी नंबर इसमें किस डेट में डीडी बनाए वो चीज़ लिखिएगा, किस बैंक में है उस बैंक का ब्रांच का नाम यहाँ पर लिखिएगा, नीचे में अपना यहाँ पर हस्ताक्षर करके तिथि और कहाँ से आप लोग एप्लीकेशन अप्लाई कर रहे हो वो चीज़ करके आप लोग को इस एड्रेस पर भेज देना है। एड्रेस आप लोग नोट कर सकते हो या ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देख लीजिएगा।
कार्यालय असैनिक शल्य चिकित्सक सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी राजकुमार कुष्ठा आश्रम परिसर देवघर पे 5 अप्रैल 2022 से पहले शाम के 5 बजे तक अपना आवेदन जरूर से जरूर अप्लाई कर दीजिएगा। इस डेट के बाद अगर आपका एप्लीकेशन वहां पहुंचता है तो आपके एप्लीकेशन पर कोई विचार नहीं किया जाएगा, आपका एप्लीकेशन रद्द हो सकता है। इसके साथ ही फ्रेंड लिफाफा के ऊपर में यहाँ पर देखिए, लिफाफा के ऊपर स्पष्ट रूप से निम्न सूचनाएं उपलब्ध कराना आवश्यक होगा। यानी कि आपका जो लिफाफा होगा, जिस लिफाफा के अंदर में आप लोग जो एप्लीकेशन डालेंगे, ये लिफाफा, इस लिफाफा के ऊपर में विज्ञापन संख्या, यानी कि विज्ञापन संख्या क्या है वो लिख दीजिएगा। आवेदित पद का नाम स्टाफ नर्स है, पद का नाम तो स्टाफ नर्स लिखिएगा। किस कैटेगरी से है, यानी कि आप जनरल से है या ईबीसी से है, बीसी वन एससी एसटी से, वो लिख दीजिएगा यहाँ पर। आप पद का कोड यहाँ पर लिख करके इस साइड अपना एड्रेस, इस साइड भेजने वाला का एड्रेस लिख करके आप लोग 5 अप्रैल 2022 से पहले आवेदन कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इसी टाइप का नोटिफिकेशन अगर आप लोग पाना चाहते हो और सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें, जिससे कि हम आपके लिए न्यू न्यू वीडियो बनाते रहेंगे। फ्रेंड टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वहाँ पर कोई भी नया नोटिफिकेशन आता है तो सबसे पहले हम आपके लिए अपडेट कर देते हैं। फ्रेंड आप आपको मिलेंगे अगले वीडियो में नया नोटिफिकेशन को लेकर के, तब तक देखते रहिए। Thank you.